नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है अजय और आप देख रहे हैं अपना YouTube चैनल Dream Home Associate तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं इंडिपेंडेंट फ्लोर और वो भी 120 मीटर के अंदर कॉर्णर की बिल्डिंग होने वाली है इंडिपेंडेंट फ्लोर है और क परसेंट तक बैंकलोर के साथ तो चलिए दोस्तों चलते हैं सीधा अंदर और आपको दिखाते हैं फ्लेट तो गाइस हम फश्ट फ्लोर पर आ चुके हैं और यह इसकी एंट्रेंस होने वाली है और यह हमारा 3bhk फ्लेट है और जैसा कि आप सामने देख रहे हैं यह इसका काफी अच्छा साइज मिल जाएगा इसके अंदर ट्रॉइंग रूम का आपको और प्रॉपर वेंटिलेशन होने वाला इस फ्लेट के अंदर 120 मीटर के अंदर यह फ्लोर बना हुआ है 3bhk का फ्लोर यह है और रूम साइज काफी अच्छे मिल जाएगे इसमें आपको बार पर आवाज रोज़ना D-block इसकी ये location होने वाली है proper ventilation flat के अंदर आपको मिल जाएगा काफी अच्छा space इस flat के अंदर आपको मिलने वाला है तो टोटन तीम bedroom आपके इसके अंदर मिलने वाले आपको दो इसके अंदर आपको washroom मिल जाएगे एक attach और एक common ये जो सामने आप देख रहे है common washroom है और ये आजाता है इसका master bedroom जिसके साथ आपको attach washroom मिल जाएगा और location मैंने आपको इसकी बताई दिये GD approved ये property होने वाली है GD से approved है अगर आप इसके bank लेना चाहते है तो 90% तक आपको bank room मिल जाएगा और दोस्तों ये इसका washroom होने वाला है common washroom काफी अच्छा space मिल जाता है इसके अंदर और यहाँ पर आजाता है हमारा third bedroom अगर इसके size की बात करें तो 10-12 का size ये काफी अच्छा size मिलने वाला है और अगर work की बात करें क्या काम मिलने वाला है इस building के अंदर इस flat के अंदर आपको दिवारू पर wallpaper का work मिलने वाला है bedroom और drawing room के अंदर इस सारा wallpaper का work मिलने वाला है साथ इसाथ आपको इसके अंदर दो बालकनी मिलती है एक back side और एक front side तो मैं सबसे पहले आपको back side की इसकी बालकनी दिखा देता हूं काफी अच्छा space है फ्लेट के है 120 मिटर के अंदर ये फ्लेट बना हुआ है यह आ जाता इसका open space पूरी back की बालकनी और जैसे कि आप देख रहे होंगे वीडियो में काफी ventilation है रोशनी और हवा सारी चीज़ आएंगी कॉनर की बिल्डिंग होने वाली है 120 मिटर के अंदर ये फ्लोर बना हुआ है टोट अगर फ्लोर की बात के तो केवल तीन फ्लोर बने हुए हैं independent फ्लोर है तो बढ़ते हैं drug room की तरफ और आपको दिखाता हू निल जायागा आपको तो दोस्तों बढ़ते हैं बालकनी की तरफ और ये जैसा कि आप सामने देख रहे हैं इसकी kitchen होने वाली एक किचन का size भी देखे हैं आपका फीफ आच्छा size मिल जाता है kitchen का मॉड़ लो किचन होने वाली है इसके बास्कित वगरा सारी चीज़े लगी हुई है kitchen का size काफी अच्छा मिल जाता है यहाँ पर फ्रीज वगरा लगा सकते हैं और यहाँ पर हमारी बालकनी आ जाती है बालकनी का size काफी अच्छा है इसका मैं दिखा देता हूं आपको और यह बालकनी का size आप देख सकते हैं काफी अच्छा size मिल जाए बालकनी का corner की यह building होने वाली है 9 मिटर का आपको road मिल जाएगा दोनों तरफ 9,9 मिटर के road है और आपको civil line, ideal connection, park सारी चीज़े आपको इसके अंदर मिल जाएगी 90% तक bank loan मिल जाएगा तो दोस्तों बात कर लेते हैं इसके price के बारे में 45-45 लैक इसके demand होने वाली है प्रोपि के बारे में जाएगा जा बारे में 45-जामाल 1